वोक्हार्ट हॉस्पिटल द्वारा दुर्लभ ब्रेन अवेक क्रेनियोटॉमी सर्जरी की गई है। छत्तीसगढ़ के डोंगरगढ़ निवासी 50 वर्षीय किशोर यादव पर वोक्हार्ट हॉस्पिटल की टीम द्वारा यह सर्जरी सफलता के साथ की गई है। ऐसी जानकारी आयोजित पत्र परिषद के दौरान वोक्हार्ट हॉस्पिटल डॉक्टर राहुल झामड़ द्वारा दी गई। कल्पना कीजिए कि आप बिना दर्द के ब्रेन सर्जरी के दौरान अपने डॉक्टर से बात कर रहे हैं और ऑपरेशन के दौरान कोई समस्या महसूस होने पर उन्हें तत्काल प्रतिक्रिया दे रहे हैं। एक लाइव क्रेनियोटॉमी या लाइव ब्रेन सर्जरी के दौरान ठीक ऐसा ही होता है। यह सर्जरी हाल ही में वोक्हार्ट हॉस्पिटल nagpur में की गई थी। इस अत्यधिक विशिष्ट सर्जिकल प्रक्रिया के लिए एक न्यूरोसर्जन और एक न्यूरोलॉजिस्ट के नेतृत्व में एक टीम की आवश्यकता होती है। इस सर्जरी में यह भूमिकाएं डॉक्टर राहुल झामड़ न्यूरोसर्जन और डॉक्टर अवंतिका जायसवाल न्यूरोलॉजिस्ट ने निभाई। कुछ कार्य आमतौर पर मस्तिष्क की सतह पर विशेष क्षेत्रों में स्थित होते हैं, लेकिन सतह के नीचे नर्व के बंडल मस्तिष्क से होते हुए रीढ़ की हड्डी और पूरे शरीर में जाते हैं। सर्जरी के दौरान ब्रेन मैपिंग गैजेट्स का उपयोग करके इन नर्व्स को मैप करना होता है ताकि यह समझ सके कि कौन से प्रमुख कार्यों से यह जुड़े हैं, ताकि हम ट्यूमर को हटाते समय उनसे बच सके। गंभीर नसों को नुकसान पहुंचाने से स्थायी विकलांगता हो सकती है। लाइव क्रेनियोटॉमी हमेशा तो नहीं, फिर भी अक्सर की जाती है। इसका उपयोग विभिन्न ब्रेन ट्यूमर के लिए किया जाता है जो फ्रंटल, पार्शियल और टेम्पोरल लोब में होते हैं, जो भाषण और मोटर फंक्शन को नियंत्रित करते हैं और कुछ छुपे विकारों से जुड़े होते हैं। प्रक्रिया का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा रोगी है, क्योंकि उसे सर्जरी के दौरान जगे रहने के विचार से सहमत होना होता है और महसूस करना होता है। गंभीर लक्षणों वाले रोगी सर्जरी के दौरान न्यूरोलॉजिकल परीक्षण में प्रभावी रूप से योगदान करने में सक्षम नहीं हो सकता।
आ, देखिए, ये सर्जरी हमने फर्स्ट टाइम करी है वोक्हार्ट में। वोक्हार्ट में अवेक क्रेनियोटॉमी जिसके पहले कभी नहीं हुई। आ, nagpur में भी वोक्हार्ट अवेक क्रेनियोटॉमी करने वाली जो हॉस्पिटल्स है, आई डोंट नो, मैं सिम्स हॉस्पिटल और सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल को जानता हूँ जिन्होंने पहले करी है ये। इस इन सर्जरीज़ में पेशेंट सिलेक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अ, अगर पेशेंट कोऑपरेटिव नहीं है, अगर पेशेंट का ट्यूमर जिस जगह पर जो हम सोच रहे हैं वहाँ नहीं है, तो इट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट कि हम पेशेंट को, पेशेंट के साथ और सर्जरी के साथ जस्टिस कर सकें। हमारा जो पेशेंट है वो बहुत ही कोऑपरेटिव था और पोस्ट ऑपरेटिवली हम ऑलमोस्ट ट्यूमर को काफ़ी हद तक निकाल सके और अभी भी पेशेंट का जो वीकनेस था वो इम्प्रूव हो गया। तो वो एक बहुत अच्छा सेटिस्फैक्शन है और एक वो बहुत अच्छा फीलिंग देता है कि जब आपका पेशेंट इम्प्रूव होकर आता है। ये जो पेशेंट है ये ऑल द वे छत्तीसगढ़ से यहाँ पर आए हैं और इन पेशेंट्स को यहाँ सर्विस देना और अगर बात करेंगे तो वो आखिरी तक यही बता रहे थे कि सर आपके भरोसे पर आए हैं, तो वो एक जो उनका भरोसा मिलता है कि हाँ नहीं आ, वो हम पर इतना ट्रस्ट करते हैं और हम उनको जस्टिफाई कर सकते हैं, वो बहुत सेटिस्फाइंग और वो बहुत ग्रेटिफाइंग रहता है।
जो पेशेंट थे, जो मरीज़ थे, उनकी उम्र क्या थी और वो बाय प्रोफेशन क्या थे?
ये फार्मर है, पचास साल के हैं और मेन इनका जो बेटे हैं वो लेकर आए थे इनको। फर्स्ट टाइम में ऐसा लगा था कि शायद उनको लकवा मारा हुआ है, पर जब हम ओवरऑल पेशेंट को इवेल्युएट किए, एमआरआई कराए, तो हमको समझ में आया कि पेशेंट को ट्यूमर है। और फिर उसका हमने जिस तरीके से एक प्रॉपर सभी एनेस्थेटिस्ट हो गए, फिजिशियन हो गए, उन सभी ने पेशेंट से जाके बात करी और फिर एक अवेक क्रेनियोटॉमी का प्लान किया। इवन जिस दिन सर्जरी करनी थी उसके पहले दिन भी आ, हमारे मन में एक डाउट था कि इनको अवेक करना चाहिए क्या, क्योंकि अगर पेशेंट थोड़ा भी कोऑपरेट ना करे तो सर्जरी पूरा ख़राब हो जाएगी। तो वो एक चीज़ हमको फ़ायदा हुआ पेशेंट के कोऑपरेशन का और हम बहुत इजीली ये सर्जरी कर पाए।
ब्रेन के टिश्यू में कई पेन फाइबर नहीं होता, इसलिए जब आप सर्जरी से दबाव या वाइब्रेशन महसूस कर सकते हैं तो आपको दर्द महसूस नहीं होता। मांसपेशियों, त्वचा और हड्डी को सुन्न करने के लिए लोकल एनेस्थेटिक और थोड़ी मात्रा में बेहोश करने की क्रिया का उपयोग इसमें किया जाता है, जिसे ब्रेन तक पहुंचने के लिए सर्जन को काटना पड़ता है। जब ट्यूमर को काटना शुरू हो जाता है तब रोगी पूरी तरह से जाग जाता है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.
Studio.